Russia Ukraine crisis के बीच में काफ़ी सारी चीज़ें चेंज हो रही है, स्पेशली अगर हम geopolitics या जियो इकोनॉमिक्स की बात करें। और यहीं पे आ, India की पर्सपेक्टिव से अगर देखा जाए तो russia ने India को यहाँ पे क्रूड ऑयल यहाँ पे ऑफ़र किया है। russia ने ये कहा है कि हम आपको डिस्काउंटेड प्राइस पे ये जो क्रूड ऑयल है ये आपको अवेलेबल कराएंगे। इसी के रिगार्डिंग जो russia के डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर हैं और India के जो पेट्रोलियम मिनिस्टर हैं उनके बीच में कन्वर्सेशन हुई है। लास्ट वीक इसको लेके फाइनेंस मिनिस्टर, India की जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने स्टेटमेंट दिया था। तो ये India के लिए एक बहुत अच्छी बात है क्योंकि जिस डिस्काउंटेड प्राइस पे हमें क्रूड ऑयल मिलेगा वो India की इकनॉमी के लिए एक तरह से आप कह सकते हैं वरदान साबित हो सकता है। क्योंकि अभी जो russia यूक्रेन क्राइसिस चल रहा है, क्रूड ऑयल बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल हो गया है। हमने देखा 2008 के बाद सबसे ज़्यादा उच्चतम स्तर पे पहुंच गया था। और इसी बीच में ये जो न्यूज़ आ रही है India के लिए थोड़ा सा यहाँ पे रिलीफ की बात है, एक अपॉर्चुनिटी हम कह सकते हैं। तो क्या यहाँ पे बेसिकली ऑफर किया जा रहा है, russia का क्या रोल रहेगा और क्या वाकई में इंडियन गवर्नमेंट इसे एक्सेप्ट करने की कंडीशन में है या इससे हमें एक्सेप्ट करने में कुछ इश्यूज़ रहेंगे, इस पूरे इशू को डिटेल में डिस्कस करते हैं। मेरा नाम है Rahul Bhardwaj, इस टेलीग्राम ग्रुप पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा pathfinder को सब्सक्राइब करना ना भूलें इसी तरह के करंट अफेयर रिलेटेड अपडेट्स के लिए। जो भी बच्चे यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं 2023 और 24 के एग्जामिनेशन के लिए, आपके पास अपॉर्चुनिटी है। ऑप्शनल सब्जेक्ट आपको Unacademy की तरफ से फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है। अगर आप एक साल या उससे ऊपर का कोई भी सब्सक्रिप्शन लेते हैं, you will be getting this optional subject free of cost. और ये जो फीस है आपकी ये हो जाती है फोर्टी सिक्स थाउजेंड। इसमें आपका प्री Mains का जो जीएस है और ऑप्शनल तीनों इंक्लूड हो जाते हैं। और use the code R B I to get this maximum discounts and personalised guidance. किसी भी क्वेरी के रिगार्डिंग आप इस नंबर पे भी कनेक्ट कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले हम ये चर्चा करते हैं कि russia जो है इस तरह से डिस्काउंटेड प्राइस पे हमें क्रूड ऑयल या ज़्यादा क्रूड ऑयल क्यों ऑफर कर रहा है, क्यों एनर्जी सेक्टर में India के साथ पार्टनरशिप को बढ़ाना चाहता है। तो रीज़न सभी के सामने है, russia यूक्रेन क्राइसिस की वजह से काफ़ी सारे इकोनॉमिक सेक्शंस लगाए गए russia के ऊपर, बहुत स्ट्रॉन्ग इकोनॉमिक सैंक्शंस लगाए गए हैं। चाहे वो उसके रिजर्व बैंक, जो भी सेंट्रल बैंक है उसके रिजर्व को असेट, जो रिज़र्व को जो भी है ब्लॉक करने की बात हो, फ्रीज करने की बात हो, या फिर हम फाइनेंशियल सिस्टम से रिलेटेड रेस्ट्रिक्शन की बात करें, स्विफ्ट एटसेट्रा। और यहाँ पे अब जो ऑयल इंपोर्ट है इसको भी ब्लॉक कर दिया था। आठ मार्च को ये न्यूज़ आई थी कि यूएसए जो है russia से जो ऑयल इंपोर्ट है उसको नहीं करेगा। हालांकि इसको यूरोपियन यूनियन के जो कंट्रीज़ हैं उन्होंने अभी फॉलो नहीं किया है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है russia के ऑयल के ऊपर, ऑयल एंड गैस दोनों पे। तो ये जब न्यूज़ यहाँ पे सामने आई तो हमने देखा कि और बहुत सारे जो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं उन्होंने भी कुछ अनाउंसमेंट यहाँ पे किए। यूके कह रहा है कि हम Russian oil को फेज़ आउट करेंगे 2022 तक। यूरोपियन यूनियन कह रहा है कि ठीक है, अभी तो हमारी डिपेंडेंस ज़्यादा है, जैसे 40 परसेंट गैस russia से आ रही है, 25 परसेंट ऑयल russia से आ रहा है, तो इमीडिएटली तो ये नहीं कर सकते, पॉसिबल नहीं है। लेकिन ये कह रहे हैं बाई ट्वेंटी थर्टी हम धीरे धीरे करके कम करेंगे और हमारे जो डिपेंडेंस है उसको ख़त्म कर लेंगे, मतलब हम इंडिपेंडेंट हो जाएंगे russia के ऊपर से यहाँ से।
तो russia के सामने, और इसी तरह से नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन के एक्सटेंशन को लेके भी बात हो रही है। नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन जो जर्मनी तक गैस पहुंचाती है, इसी को बड़ा किया जा रहा था, तो इसको भी अभी होल्ड पे डाल दिया गया है। तो कुल मिला के ये जो डेवलपमेंट है, ये जो सैंक्शंस हैं जिनकी हम बात कर रहे हैं, specially oil regarding oil and gas related sanctions में, तो यहाँ पे russia के लिए बड़ी समस्या हो जाती है, क्योंकि देखिए धीरे धीरे russia जो है, russia के लिए डिफ़िकल्ट होगा कि कौन से वो मार्केट यहाँ पे चूज़ करता है, क्योंकि russia एट प्रेजेंट अगर हम देखें around twelve percent of the world oil, लगभग बारह प्रतिशत वर्ल्ड के ऑयल का प्रोडक्शन कर रहा है, सिक्सटीन परसेंट नेचुरल गैस का प्रोडक्शन कर रहा है, तो एक बहुत मेजर प्रोड्यूसर यहाँ पे है। और इसी पर्सपेक्टिव से अगर देखा जाए तो russia के लिए अगर मार्केट्स यहाँ पे बंद हो रहे हैं धीरे धीरे, यूएसए तो मेजर मार्केट नहीं है, लेकिन यूरोपियन यूनियन एक मेजर मार्केट है, अगर ये बंद हो जाता है तो russia को अल्टरनेटिव जो मार्केट है वो तलाशने होंगे, अदरवाइज अनसोल्ड स्टॉक रहेंगे, उसकी इकोनॉमी बुरी तरह से हिट होती है। इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से अगर इस नज़रिए से हम देखें तो russia की जो जीडीपी है उसके अंदर जो ऑयल एंड गैस सेक्टर है इसका कंट्रीब्यूशन पच्चीस प्रतिशत से भी ज़्यादा है। ऑयल एंड गैस सेक्टर का मतलब एनर्जी सेक्टर एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, और अगर यहाँ पे थोड़ी सी भी इश्यूज़ होते हैं तो पूरी की पूरी रशियन इकोनॉमी जो है वो डैमेज हो सकती है। इसीलिए बाइडन ने ये सैंक्शंस यहाँ पे लगाए हैं, ऑयल रिलेटेड सैंक्शन। हालांकि अभी इम्पैक्ट नहीं हो रहा है, लॉन्ग टर्म में ये बहुत ज़्यादा गंभीर नुकसान russia को कर सकते हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए russia क्या कर रहा है, अपने मार्केट को डाइवर्सिफाई कर रहा है, और यहाँ पे india की तरफ russia ने मूव किया है, क्योंकि india की जो ऑयल रिलेटेड नीड है बहुत ज़्यादा है। india वर्ल्ड के अंदर थर्ड लार्जेस्ट यहाँ पे कंज्यूमर है ऑयल का अगर हम देखें, और यहीं यहीं पे russia के द्वारा ऑफर किया जा रहा है कि हम आपके साथ जो पार्टनरशिप है एनर्जी सेक्टर में इसको एक्सटेंड करना चाहते हैं। एट प्रेजेंट अगर हम देखें तो हमारे इंपोर्ट के अंदर ज़्यादा बड़ा कंट्रीब्यूशन russia का नहीं है, केवल दो परसेंट ही हमारा कंट्रीब्यूशन यहाँ पे है, क्योंकि हमारी जो ज़्यादातर नीड्स हैं वो मिडिल ईस्ट अफ्रीका से आ रही हैं। ये जो ओपेक नेशन आपको इस चार्ट में दिख रहे हैं, ज़्यादातर मिडिल ईस्ट और अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं। ओपेक देशों से सत्तर प्रतिशत तक हमारा जो क्रूड ऑयल इंपोर्ट है उसका सत्तर प्रतिशत के आसपास तक हमारा आ रहा है ओपेक देशों से। और यही ये वैसे तो धीरे धीरे कम हो रहा है, क्योंकि दो हज़ार सात आठ में देखोगे तो एट्टी परसेंट के आसपास था, अभी सेवेंटी पे आ गया है। india चाहता है कि हम अपनी जो ये नीड है, इंपोर्ट बास्केट है, इसको डाइवर्सिफाई करें, किसी एक देश पे निर्भर ना रहें। तो इसी पॉइंट ऑफ व्यू से russia की तरफ से ये जो ऑफर दिया गया है डेफिनेटली अच्छी बात है। लेकिन russia पे जो सैंक्शन लग रहे हैं उससे india को फ़र्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि russia जो है हमारे इसमें बहुत कम कंट्रीब्यूशन कर रहा है। जैसे यूनाइटेड स्टेट्स का कंट्रीब्यूशन लगभग चौदह प्रतिशत है और russia का जो ओवरऑल कंट्रीब्यूशन है india के ऑयल इंपोर्ट में ये केवल दो प्रतिशत के आसपास है, जो कि कनाडा के भी कनाडा का भी लगभग ढाई परसेंट के आसपास होगा। तो फिलहाल तो ये ऑयल इंपोर्ट कम है, लेकिन अब जिस तरीके से russia के द्वारा हमें ये ऑफर्स दिए गए हैं उस कॉन्टेक्स्ट में अगर india अपनी इंपोर्ट बास्केट को डाइवर्सिफाई कर रहा है और हम इसको बढ़ाते हैं, दो परसेंट से इंक्रीज़ करना स्टार्ट करते हैं, क्योंकि हमें डिस्काउंटेड प्राइस पे ऑयल ऑफर किया जा रहा है, तो डेफिनेटली india के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा स्ट्रैटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी। और इन्फ्लेशन अगर हम देखें या पैसे की बचत को देखा जाए तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी india के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा।
जहाँ तक हम बात करें, काफ़ी सारी इंडियन oil companies हैं, O N G C, oil India, okay, I O C L, B P C L, ये russia के अंदर इन्वॉल्व हैं। और जिस तरीके से ऑयल की प्राइसेस बढ़ रही है, क्योंकि देखिए जब ये सैंक्शंस स्टार्ट किए गए थे, आप देखेंगे ये जब रशिया यूक्रेन क्राइसिस स्टार्ट हुआ उससे पहले जो ऑयल है ये हंड्रेड डॉलर पर बैरल, एक बैरल में लगभग वन फिफ्टी नाइन लीटर के आसपास होता है, और ये आप देखेंगे सौ से नीचे ही चल रहा है ना। लेकिन जैसे ही ये वॉर स्टार्ट होता है, रशिया यूक्रेन क्राइसिस, ये प्राइस ऊपर जाना स्टार्ट होते हैं और जैसे ही ये सैंक्शन लगे हैं, है ना, आप देखोगे प्राइस एकदम शूट कर गई, ये वन थर्टी नाइन तक चली गई थी, जो बहुत ज़्यादा थी दो हज़ार आठ के बाद में। हालांकि अभी थोड़ा नीचे आ रहा है और रीज़न है कि यूएई वगैरह काफ़ी ओपेक देश यहाँ पे प्रोडक्शन बढ़ाने की बात कर रहे हैं, लेकिन India को ऑयल की नीड हमेशा रहेगी। आज की तारीख में भी एट्टी परसेंट से ज़्यादा हमारी जो नीड है ऑयल की वो हम इम्पोर्ट से पूरा करते हैं। India एक तरह का हब है, रिफाइनिंग हब है, ओके, काफ़ी सारे पेट्रो प्रोडक्ट्स को हम एक्सपोर्ट भी करते हैं, काफ़ी बड़ा कंज्यूमर है, वर्ल्ड का थर्ड लार्जेस्ट कंज्यूमर है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में अगर देखा जाए तो russia की तरफ से ये जो ऑफर्स दिए गए हैं कि हम आपको डिस्काउंटेड प्राइस पे ऑयल देंगे, इसके अलावा हम स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के लिए भी जा रहे हैं। इसमें क्या होगा, India की जो oil companies हैं जैसे ओ एन जी सी विदेश है, है ना, ये क्या कर रही है, काफ़ी सारे प्रोजेक्ट हैं russia के अंदर, वहाँ पे इन्वेस्ट कर रही है। इससे क्या होगा, India अपने एनर्जी सिक्योरिटी इंश्योर कर सकेगा, है ना, कि वहाँ से India को जो भी ऑयल और गैस है उसकी सप्लाई इंश्योर हो जाएगी। तो यही बात russia भी कह रहा है कि हम चाहते हैं आप यहाँ पे अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ाइए, है ना, आपकी एनर्जी सिक्योरिटी के लिए भी अच्छा है। तो ये आप देखेंगे साखलिन वन प्रोजेक्ट को मेंशन किया गया, आर्कटिक L N G two project है, यहाँ पे भी ओ एन जी सी विदेश के इन्वेस्टमेंट है। तो ये पार्टनरशिप अगर इंक्रीज़ होती है तो India की एनर्जी सिक्योरिटी के लिहाज से बहुत अच्छी बात रहेगी। काफ़ी ज़्यादा अनसर्टेनिटी यहाँ पे मार्केट में देखी जा रही है, हालांकि प्राइसेस अभी नीचे आ गई है, आप देखेंगे एक सौ दस के एक सौ दस बारह के आसपास ये क्रूड आ गया है। लेकिन फिर भी अगर हम ये देखें ऑयल की अगर हिस्ट्री को देखते हैं तो बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल रहता है, किसी भी देश की इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। India की अगर इकोनॉमी को हम देखें तो India की करेंसी ऑयल प्राइस से सेंसिटिव है, क्योंकि हम इतना ज़्यादा इंपोर्ट कर रहे हैं। जो हमारा इंपोर्ट बिल है, India का जो टोटल इंपोर्ट बिल है उसका ट्वेंटी फाइव परसेंट के आसपास हम केवल ऑयल इंपोर्ट के लिए पे करते हैं। और अगर ऑयल की प्राइसेस बढ़ती हैं, जैसे ऑयल प्राइस यहाँ पे इंक्रीज़ हो रही है, अगर पर बैरल दस डॉलर इंक्रीज हो जाता है तो ये हमें फिफ्टीन बिलियन डॉलर का नुकसान कर रही है। मतलब हमारा जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो zero point three to zero point five percent तक इंक्रीज़ हो जाता है। इतनी ज़्यादा सेंसिटिव है India की इकोनॉमी। तो हर तरीके से हमें नुकसान है अगर ऑयल प्राइस बढ़ती हैं। इससे क्या होगा, इन्फ्लेशनरी प्रेशर डेफिनेटली महंगाई बढ़ेगी, क्योंकि पेट्रोल डीजल सब महंगा होगा, पेट्रोल डीजल महंगा हो रहा है तो सारी कमोडिटीज़ महंगी होंगी, रुपया कमज़ोर होगा। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से ये सारी चीज़ें अच्छी हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ चैलेंजेस हैं। India जब इसको ओके करेगा तो कुछ चीज़ें हमें यहाँ देखनी होंगी। एक तो ये जो रूट है, एग्जिस्टिंग रूट, ये ब्लू लाइन में आपको दिख रहा है, ओके, ये यहाँ से अभी हमारे पास आ रहा है मैक्सिमम मिडिल ईस्ट और ये वाला जो रीजन है यहाँ से आ रहा है। तो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट एक मेजर फैक्टर होगा। आप देख रहे हैं बहुत दूरी से यहाँ पे ये आ रहा है, तो ट्रांसपोर्टेशन बहुत मेजर फैक्टर होगा इस तरीके से है। इसके अलावा पेमेंट चैनल्स, क्योंकि russia पे सैंक्शन लगाए जा चुके हैं, पेमेंट चैनल्स को अल्टरनेट पेमेंट चैनल को आइडेंटिफाई करना ये एक चैलेंज होगा। इसके अलावा कॉस्ट ऑफ शिपमेंट रहेगा।
रूट को फाइनलाइज करना, ये कुछ चैलेंजेस हैं जो फाइनेंस मिनिस्टर ने यहाँ पे बताया। तो India इसको फाइनलाइज करने से पहले, अपनी कॉल लेने से पहले इन सब चीज़ों को देखेगा, प्रैक्टिकल लेवल पे असेस करेगा। इसके अलावा एक बहुत बड़ा चैलेंज ये भी होगा कि अगर India Russia के साथ आगे बढ़ता है तो जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं या यूएसए है वो डेफिनेटली खुश नहीं होंगे, क्योंकि वो देखेंगे कि हमने इकोनॉमिक सेंक्शन लगाए हैं, है ना, और उसको कहीं ना कहीं India बाईपास यहाँ पे करने का प्रयास कर रहा है। तो India पे एक प्रेशर रहेगा, इंटरनेशनल प्रेशर रहेगा। लेकिन यहाँ पे जो India के फॉरेन मिनिस्टर हैं उन्होंने स्टेटमेंट दिया है कि India जो है यूनिलेटरल सैंक्शंस को फॉलो नहीं करता है। एक तरफ से आपने सैंक्शन लगा दिए, इसको हम फॉलो नहीं करते हैं, नहीं मानते हैं। ये हमने एस फोर हंड्रेड वाली डील के अंदर भी देखा था। लेकिन अगर प्रेशर बढ़ता है तो India किस तरह से रिएक्ट करेगा, ये भी एक देखने वाली बात है। ओवरऑल हम देखें तो ये जियो इकोनॉमिक्स में जो बदलाव हो रहे हैं, डेफिनेटली India के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे क्या है, काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। India किस तरह से इन अपॉर्चुनिटीज़ को यूज़ कर पाता है, अपनी इकोनॉमिक ग्रोथ को फ्यूल कर पाता है, ये बहुत देखने वाली बात होगी। तो this is all. PDF of the session will be available on this Telegram channel. इसके अलावा Unacademy स्टोर्स आपके ओपन हो चुके हैं, यहाँ पे जाके आप Unacademy प्रोडक्ट्स को एक्सपीरियंस कर सकते हैं। ओल्ड राजेंद्र नगर में आपका रहा है फर्स्ट। 27 मार्च को नेशनल स्कॉलरशिप टेस्ट कंडक्ट हो रहा है, इसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसके अलावा Unacademy से आप जुड़ सकते हैं, जहाँ पे ऑप्शनल सब्जेक्ट आपको फ्री दिया जा रहा है। लास्ट डेट इसकी 12 मार्च यहाँ पे लास्ट डेट है। तो जीएस की प्राइस में आपको ऑप्शनल फ्री दिया जाएगा, पूरी फीस 46,000 है। इसके लिए आप जा सकते हैं, घर बैठे पूरी प्रिपरेशन कर सकते हैं। सब्सक्रिप्शन लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। ये फीस स्ट्रक्चर है। Use the code R B live to get maximum discount and personalise guidance. Similarly you can go for Iconic as well. Iconic में पर्सनल कोच, लाइव मेंटरशिप के बेनिफिट मिल जाते हैं। केवल ऑप्शनल के लिए जा रहे हैं तो ये केवल ऑप्शनल के प्लान हैं। जीरो परसेंट ई एम आई के साथ भी आप जा सकते हैं। नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं सोलह मार्च से, जिनमें आप सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। This is all for today. Don't forget to like, share, subscribe. All the best. Have a great day.